Wish you a very good morning dear children. A warm welcome to online English classes. और प्रिय विद्यार्थियों, आज हम इस वीडियो लेक्चर में क्लास नाइन्थ Beehive बुक से एक बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी को डिस्कस करने जा रहे हैं। और actually this story is an imagination of the writer about future. भविष्य के बारे में राइटर की एक कल्पना है कि भविष्य में क्या होने वाला है। अब हम आगे पढ़ेंगे इसमें कि किस चीज़ की कल्पना राइटर करते हैं। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो लेक्चर को आप पूरा ध्यान से देखें, ध्यान से सुनें, ताकि आपको ये लेसन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाए और आपको किसी भी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। तो बिना देरी किए हुए आइए इंजॉय करते हैं lesson number one, The Fun They Had. Actually The Fun They Had जो है एक राइटर की इमेजिनेशन है भविष्य के बारे में, और वो स्कूलों के बारे में भविष्यवाणी है उसके कि किस प्रकार से स्कूलों में क्या होने वाला है। और जो पहले बच्चे थे वो क्या आनंद, क्या मौज मस्ती स्कूल में करते थे, यही लेसन का टाइटल है dear children, The Fun They Had. वो मौज मस्ती, वो आनंद जो वो उनके पास होता था। The lesson is written by Isaac Asimov. First of all, I would like to give you a brief introduction of the writer. Isaac Asimov was an American writer and professor of biochemistry at Boston University. Boston नामक शहर जो अमेरिका में है, वहाँ यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हुआ करते थे आइजैक असिमोव बायोकेमिस्ट्री के, यानी जीव रसायन के। He was known for his works of science fiction, यानी कि साइंस फिक्शन बहुत ज़्यादा लिखते थे और साइंस फिक्शन लिखने के लिए ही वो बहुत जाने जाते हैं और उन्होंने लिखी भी है और एडिटेड भी की है।
और लगभग उन्होंने 500 बुक्स को लिखा है और एडिट किया है। He was born on 2 January 1920, 2 जनवरी 1920 को पेट्रोविकी रशिया में इनका जन्म हुआ। And he died on 6 April 1992 Brooklyn United States. और यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका में ब्रुकलिन नामक जगह पे उन्नीस सौ बानवे छः अप्रैल को इनका देहांत हो गया। सो बिफोर यू रीड, इससे पहले कि आप लेसन को कंप्लीट पढ़ें, हमें कुछ लाइंस पढ़नी है, क्योंकि इससे हमें अंदाज़ा लग जाएगा, हमारे पास एक गैस आ जाएगी कि लेसन में क्या होने वाला है। The story we shall read is set in the future. जैसा मैंने आपको बिगिनिंग में बताया था कि ये लेसन जो है इसकी सेटिंग भविष्य की है, आने वाले समय की है। When books and schools as we now know them will perhaps not exist, कि जो किताबें, जो स्कूल जिनमें आज हम जाते हैं, जिनको आज हम जानते हैं, तो शायद ये गायब हो जाएंगी, ये एग्जिस्ट यानी अस्तित्व में ना रहें, ऐसा समय भी आएगा। तो आप गैस करिए, how will children study then, कैसे फिर बच्चे पढ़ेंगे। कितना इंटरेस्टिंग लेसन है, देखिए कितनी अच्छी इमेजिनेशन पोइट की है कि किस प्रकार से साइंस तरक्की कर रही है और आने वाले समय में स्कूल जो आपके फिजिकल स्कूल्स हैं, जिन बिल्डिंग्स हैं, टीचर्स हैं आपके ह्यूमन बीइंग्स के रूप में, उनके साथ क्या होने वाला है, उनकी जगह कौन लेगा, ऐसा राइटर इमेजिनेशन कर रहे हैं। देखिए द डायग्राम बिलो में गिव यू सम आइडियाज़। ये डायग्राम देखिए जिसमें लिखा है लर्निंग, लर्निंग थ्रू कंप्यूटर्स, कि बच्चे किससे पढ़ेंगे, कंप्यूटर से पढ़ेंगे। वर्चुअल क्लासरूम यानी फ़ोन से ही क्लासरूम घर बैठे बैठे लग जाया करेगी। स्कूल ऑफ फ्यूचर की बात चल रही है चिल्ड्रन। रोबोटिक टीचर्स यानी आपके पास रोबोट वाले टीचर आ जाएंगे। मूविंग ई टेक्स्ट और ई टेक्स्ट आ जाएगा, यानी कि सारा का सारा आप स्क्रीन पे इंटरनेट के माध्यम से पढ़ेंगे। इस प्रकार से इमेजिनेशन की है राइटर ने। In pairs discuss three things that you like best about your school and three things about your school that you would like to change, write them down. तो चिल्ड्रन आपको क्या करना है, क्या तीन चीज़ें ऐसी हैं जो आपको बहुत अधिक पसंद है आपके स्कूल के बारे में, और क्या ऐसी तीन चीज़ें हैं जो आप बदलना चाहते हैं, उनको नोट करिए।
Have you ever read words on a television और कंप्यूटर स्क्रीन? क्या आपने कभी टेलीविज़न या कंप्यूटर की स्क्रीन पे कुछ शब्द पढ़े हैं? Can you imagine a time when all books will be on computers? तो क्या आप कभी कल्पना की है आपने कि क्या पूरी की पूरी किताबें ही आपकी पढ़ाई से संबंधित हो, चाहे कुछ भी काम हो वो सारा कंप्यूटर से होने लग जाएगा। And there will be no books printed on paper, कि ऐसा टाइम भी आएगा कि पेपर पे आपकी कोई भी किताब प्रिंट नहीं होगी। Would you like such books better? तो क्या आप उन किताबों को ज़्यादा पसंद करेंगे? ये जो स्टोरी है dear children, imagination of the writer about schools in future, and we have two main characters here in the story. One is Margie and second is Tommy. इनका डिस्कशन भी बीच-बीच में हम पढ़ेंगे। और Margie is a girl and Tommy is a boy. Margie even wrote about it that night in her diary. Margie ने अपनी डायरी में ये बातें उस दिन लिखी थी, उस रात को। On the page headed 17 May 2157, यानी वो डेट थी 17 मई इक्कीस सौ सत्तावन। आज 2021 है। आप आज से लगभग लगभग 130 साल बाद में सोचिए, 130 साल बाद में, 30 से भी ज़्यादा, 136 साल के बाद में सोचिए आप कि क्या होने वाला है। तो राइटर बताते हैं, मार्जी ने लिखा, क्या लिखा देखिए, today Tommy found a real book. आज टॉमी को एक वास्तविक किताब मिल गई। वास्तविक किताब कौन सी? जैसे आज आप लोग पढ़ रहे हैं, आपके पास प्रिंटेड बुक्स हैं, तो वैसी बुक उसे मिल गई। It was a very old book. अब बुक कैसी थी? पुरानी सी किताब थी। और क्या था? Margie's grandfather once said that when he was a little boy. अब देखिए कितनी गहन कल्पना राइटर ने लिखी है कि मार्जी के दादाजी ने बात बताई थी।
मार्जी के दादाजी ने ये बात बताई थी। कब? जब वो एक छोटे से बच्चे थे ना, तो तब उनके दादाजी ने उसको बताई, यानी मार्जी के दादाजी के दादाजी ने उनको बताई थी कि कभी क्या होते थे, a time when all stories were printed on paper, कि सारे के सारे, एक टाइम था सारे के सारे किताबें, सारे के सारी कहानियाँ किस पे लिखी हुई होती थी, कागज़ पे लिखी हुई होती थी। दे टर्न्ड द पेजेस, उन्होंने इस किताब के पेजेस को पलटा, विच वर येलो एंड क्रिंकली, वो कैसे हो रखे थे, पीले हो रखे थे क्योंकि बहुत पुरानी किताब थी, एंड क्रिंकली थी। क्रिंकली मीन्स फोल्डेड, जो इसके पेजेस थे वो फोल्ड हो रखे थे, लाइन पड़ी हुई थी उनमें। And it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to. और उन्हें बड़ा आनंद आया क्योंकि उनके जो शब्द थे वो stood still, S T I double L, still, still means स्थिर, एक जगह स्थिर खड़े थे, यानी कि इधर उधर हिल नहीं रहे थे। कैसे? जैसे कि माना जाता है उस टाइम माना जाएगा कि शब्द जो है ना हिलते हुए होने चाहिए, क्योंकि सारी की सारी चीज़ें कहाँ हैं, कंप्यूटर पे है, स्क्रीन पे है, जैसे स्क्रीन पे है यू नो, आप जानते ही हैं। And then when they turned back to the page before, और तब जब वो इनके तरफ मुड़े, it had the same words on it that it had had when they read it the first time. तो तब वो वर्ड्स, वो लेटर्स ऐसे ही थे जैसे वो पहले लिखे हुए थे। तो आपका जो पैरा नंबर टू है, जी said Tommy, what a waste. पूरा का पूरा लेसन एक्सक्लेमेशन में लिखा हुआ है, इनडायरेक्ट क्वेश्चनिंग में लिखा हुआ है। एक्सक्लेमेशन का मीनिंग होता है स्टूडेंट्स विस्मयादि बोधक चिन्ह, यानी कि बड़ी हैरानी की कोई जब बात हो जाए, और इनडायरेक्ट क्वेश्चनिंग जब बिना किसी डब्ल्यू एच वर्ड या हेल्पिंग वर्ब या मॉडल ऑक्सिलरीज की बिगिनिंग के बिना ही जब क्वेश्चन मार्क लगा दिया जाता है तो उसे इनडायरेक्ट क्वेश्चनिंग कहते हैं। व्हाट अ वेस्ट, अरे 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 कितनी बेकार की चीज़ है। When you are through with the book you just throw it away. तो टॉमी कहता है कि कितनी बेकार चीज़ है कि जब इसको पढ़ लें तो क्या करो, इसको फेंक दो। I guess, ऐसा मुझे अंदाजा है, ऐसा मैं अनुमान लगाता हूँ। Our television screen must have had a million books on it and it is good for plenty more, I wouldn't throw it away.
और फिर वो कहता है कि हमारा जो टेलीविज़न स्क्रीन है उस पे तो मिलियन बुक्स रखी हैं और ये बहुत अच्छी बुक्स हैं, अब मैं इन बुक को, इस बुक को नहीं फेंकूँगा। Same with mine said Margie. Margie ने भी कहा कि ऐसा ही मेरे साथ है, मेरे वाली किताबें भी ऐसी हैं। She was 11। देखिए मार्जी की आयु हमारे पास आ गई है, उम्र आ गई है। She was 11। ये क्वेश्चन भी आएगा, how was, how old was Tommy and Margie? She was 11, वो 11 साल की थी। And had not seen as many telebooks as Tommy had, और उसने टेलीबुक्स इतनी नहीं देखी थी जिसनी, जितनी टॉमी ने देख ली है। He was 13। अब टॉमी का डिस्क्रिप्शन आ चुका है कि टॉमी वॉज 13 ईयर ओल्ड, 13 साल का था। She said where did you find it, उसने पूछा कि कहाँ से मिली। इन माई हाउस, उसने बताया इशारा करते हुए बिना उसकी तरफ देखे हुए कि मेरे घर में। Because he was busy reading, क्योंकि वो पुस्तक पढ़ने में बिजी था। और घर में भी जगह बताई उसने कहा, in the attic. What does attic mean? Attic means a space just below the roof. छत से बिल्कुल नीचे एक स्पेस बना दिया जाता है जिसको स्टोर रूम के रूप में यूज किया जाता है। यानी कि हम इसको, आ, एक प्रकार से एक ऐसी जगह कह सकते हैं जिसमें हम बहुत सारी सारा सामान हम उसके ऊपर रख सकते हैं, जिसको देशी भाषा में हम हरियाणा में टांड वगैरह बोलते हैं। तो वहाँ इसे ये किताब मिलती है। मार्जी वाज स्कॉर्नफुल स्कूल। अब मार्गी को थोड़ा सा बिल्कुल ही, आ, फ्रस्ट्रेट होकर के बोलती है, निराश होकर के बोलती स्कूल। ये देखिए, this is the example of indirect questioning without any W H word, without any helping verb, without any modal auxiliary. This is only a word school. And क्या लगा दिया, क्वेश्चन मार्क लगा दिया। दिस इज कॉल्ड, यानी जब हैरानी होती क्या कहा, school. What is there to write about school? अरे स्कूल के बारे में लिखने की कौन सी बात है। I hate school, मैं तो स्कूल से घृणा करती हूँ। मार्जी ऑलवेज हेटेड स्कूल, मार्जी हमेशा ही स्कूल से घृणा करती थी। But now she hated it more than ever, लेकिन अब तो ये और भी ज़्यादा घृणा करती थी वो। The mechanical teacher had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector.
अब मार्ची ने, मार्ची जो है ना बड़ी हैरान थी क्योंकि वो स्कूल से घृणा करती थी और स्कूल का जो मैकेनिकल टीचर था यानी कि जो कंप्यूटर था उसे वो टेस्ट आफ्टर टेस्ट दे रहा था जियोग्राफी में खास करके, और वो उसमें बैड टू वर्स कर रही थी। Worse is the comparative degree of bad, worse और भी ज़्यादा बुरा करना। काउंटी इंस्पेक्टर को बुला लिया गया था। County inspector is a person who was the person to repair the computers. Computer को रिपेयर करने वाले काउंटी इंस्पेक्टर को बुला लिया, बुला लिया गया। वो कैसा था देखिए, he was a round little man with a red face and a whole box of tools with dials and wires. तो उन्होंने क्या किया, वो जो राउंड फेस का आदमी था, लिटिल छोटा सा था और रेड फेस था उसका, बिल्कुल लाल रंग का उसका चेहरा था, और बॉक्स और टूल्स, डायल्स एंड वायर्स लेकर के वो आया। He smiled at Margie and gave her an apple. वो मुस्कुराया और उसने एक सेब दिया उसको, मार्जी को। Then took the teacher apart. Apart means अलग कर देना, अलग अलग पार्ट में कर देना। Margie had hoped he wouldn't know how to put it together again. अब इतना सामान उसने खोल दिया था तो मार्जी को हैरानी हो रखी थी कि क्या ये दोबारा इसको इकट्ठा कर देगा, यानी कि इसको जोड़ देगा, ठीक कर देगा। But he knew how all right, लेकिन वो तो जानता था कि ये काम कैसे होगा। And after an hour और सो, लगभग लगभग एक घंटे के बाद में, there it was again large and black and ugly. एक बार फिर स्क्रीन उसकी जग गई थी। क्या? लार्ज बड़ी सी, ब्लैक काली सी, अगली भद्दी सी, with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. वो लेसन के साथ स्क्रीन आ गई थी जिसमें क्वेश्चंस पूछे गए थे। That wasn't so bad, वो इतना बुरा तो नहीं था। The part Margie had hated most was the slot where she had to put homework and test papers. अब बुरी चीज़ उसके लिए ये थी कि वो स्लॉट, वो जगह जहाँ पर क्या करना होता था, उसे काम देना होता था। स्लॉट का क्या होता है? A given space. Slot is a given space, एक ऐसी जगह जो दी हुई होती किसी काम के लिए, जहाँ उसे पेपर डालने होते थे, टेस्ट डालने होते थे। She always had to write them out in a punch code. उसे हमेशा उस पर पंच कोड डालना पड़ता था। Punch code is like a password. They made her learn, वो उसे याद करवाते थे। When she was six years old, जब से वो छः साल की थी तब से ही वो इस पर लगी हुई थी काम। And the mechanical teacher calculated the marks in no time. और जैसे ही वो क्वेश्चन इसमें डाल देती थी, मैकेनिकल टीचर बिना कोई देरी की उसके मार्क्स कैलकुलेट कर देती थी। पैराग्राफ नंबर फाइव देखिए, पैसेज नंबर फाइव।
The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. Inspector मुस्कुराए और उन्होंने बड़ी खुशी के साथ मार्जी का हेड टैप की, पैट किया। पैट मीन्स थपथपाना, प्यार से। He said to her mother, और उसने उसकी माँ को कहा। अब किसकी माँ? Margie's mother. It is not the little girl's fault Mrs Jones, कि मिसेस जोन्स ये इसकी गलती नहीं है। Who is Mrs Jones? Dear children याद रखना, Mrs Jones is the name of Margie's mother. I think the geography sector was geared a little too quick. मैं सोचता हूँ क्या हुआ था, जियोग्राफी का जो सेक्टर है, जो पार्ट है, वो थोड़ा सा ज़्यादा तेज चलने लग गया था। Those things happen sometimes, कई बार ऐसा काम हो जाता है। I have slowed it up to an average ten year level, और मैंने दस साल के बच्चे के लेवल पर इसको सेट कर दिया। Actually the overall pattern of her progress is quite satisfactory, लेकिन वो कहता है कि ओवरऑल जो पैटर्न है प्रोग्रेस का वो क्वाइट सेटिस्फैक्ट्री है। सेटिस्फैक्ट्री मीन्स संतुष्टिजनक। And he patted Margie's head again, और एक बार फिर उसने मार्जी के सिर को पैट किया। पैट अभी मैंने बताया आपको, पैट मीन्स थपथपाना। Margie was disappointed, Margie बड़ी निराश हो गई। She had been hoping they would take the teacher away altogether, क्योंकि उसे उम्मीद ये थी कि वो इस टीचर को उठा के लेके जाएंगे। They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month. अब वो ये सोच रही थी कि जैसे टॉमी के टीचर को वो एक महीने के लिए दूर ले गए थे, because the history sector had blanked out completely, क्योंकि हिस्ट्री का जो पार्ट था वहाँ वो कम्प्लीटली ब्लैंक हो गया था, यानी कि खाली हो गया था बिल्कुल। So she said to Tommy why would anyone write about school. एक बार फिर वो बात करते उससे कहती है कि स्कूल के बारे में कोई क्या लिखेगा, क्यों लिखेगा, क्योंकि जो बुक थी वो this was about school. Tommy looked at her with very superior eyes, उसने श्रेष्ठ आंखों से उसकी तरफ देखा। श्रेष्ठ आंखों का मतलब क्योंकि वो उम्र में बड़ा था इसलिए वो कुछ जानता था, और अपनी सुपीरियरिटी दिखाते हुए उसने उसकी तरफ देखा। Because it is not our kind of school stupid, और वो उसे कहता है कि मूर्ख, ये बात इसलिए क्योंकि वो हमारे टाइप के स्कूल नहीं है।
क्योंकि हमारे स्कूल कैसे हैं देखिए, और वो जो पुराने स्कूल थे वो कैसे थे। This is the old kind of school that they had hundreds and hundreds of years ago. वो कहता है कि जो, जो बुक में स्कूल का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है ना, वो स्कूल तो बहुत पुराने और कहता है सैकड़ों से सैकड़ों सालों पहले की बात है। ही एडिड लॉफ्टीली। अब what is loftily? Loftily means in a superior way, बढ़ा चढ़ा करके बोलना। तो वो कहता है कि ये पुरानी बातें हैं, वर्ड्स केयरफुली, सेंचुरीज अगाउ, बहुत पुरानी बात है। मार्गी वॉज हर्ट, मार्गी को बड़ा दुख हुआ। Well I don't know what kind of school they had all the time ago. इतने पुराने समय में ऐसा कैसा स्कूल होता होगा। She read the book all over his shoulder for a while, then said anyway they had a teacher. और वो कंधों के बराबर में ला करके अपनी किताब को इसको पढ़ रहा था और उसने कहा anyway they had a teacher, कि उनका एक टीचर भी होता था। अब देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात आ रही है डियर स्टूडेंट्स। अब टीचर के बारे में बात करेंगे ये कि टीचर कैसे होते थे, अब कैसे हैं। Sure they had a teacher, but it was not a regular teacher, I am, it was a man. और वो कहते हैं कि ये क्या था, रेगुलर टीचर नहीं था जो आज हमारे पास हैं जैसे, और ये क्या था, एक आदमी था। A man, how could a man be a teacher. देखो कितनी हैरानी में बात कह रही है। क्या कहा, आदमी, एक आदमी कैसे टीचर हो सकता है। Well he just told the boys and girls things and gave them homework and asked them questions. तो टॉमी उसे बताता है कि वो ऐसे होता था कि वो गर्ल्स को बॉयज़ को इकट्ठा पढ़ाता था, उन्हें होमवर्क देता था और फिर उन पे क्वेश्चंस पूछता था। A man isn't smart enough. Passage number 7 देखिए। ए मैन वॉज जो है वो इतना स्मार्ट नहीं हो सकता। तो टॉमी उसे बताता है श्योर ही इज, अरे होता है आदमी बड़ा होशियार होता है। My father knows as much as my teacher, मेरे पापा जी खुद इतना जानते हैं जितना कि मेरे टीचर जानते हैं। अब यहाँ पर टीचर के बारे में कंफ्यूज नहीं होना डियर चिल्ड्रन। यहाँ टीचर कौन है, कंप्यूटर। और वो जो मैन टीचर की बात कर रहे हैं वो आपके जैसे स्कूल में टीचर्स होते हैं, आदमी औरत, उसी प्रकार के टीचर्स की वो बात कर रहा है। He knows almost as much I betcha. ये आपके लिए एक नया वर्ड है, आई बेचा, B E T C H A, betcha. इसका मीनिंग है टू बैट, यानी शर्त लगाना। और वो कहता है अरे वो बहुत कुछ जानता है आदमी, मैं शर्त लगाता हूँ। Margie wasn't prepared to dispute that. Margie अब तैयार नहीं थी क्या करने के लिए, डिस्प्यूट that. Dispute का मतलब होता है डिसअग्री, यानी वाद विवाद करना उसके साथ, डिसअग्री हो करके।
She said I wouldn't want a strange man in my house to teach me. अरे मैं तो नहीं चाहती कि कोई भी अजीब अजनबी आदमी आए, स्ट्रेंज आदमी मेरे घर आए पढ़ाने के लिए। टॉमी स्क्रीम्ड विद लाफ्टर, और यही बात सुन करके टॉमी जो है ना बिल्कुल ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। You don't know much Margie, Margie तुझे कुछ नहीं पता है। The teachers didn't live in the house, अरे वो घर नहीं रहते थे। They had a special building and all the kids went there. अरे वो तो एक बिल्डिंग में रहते थे और सारे के सारे बच्चे वहाँ जाते थे बिल्डिंग में, वो अपने घर नहीं आते थे किसी के पढ़ाने के लिए। और सारे के सारे बच्चे भी कैसे थे? वर द सेम एज, एक ही एज के होते थे। देखो कितनी हैरानी आ रही है कि स्कूल बिल्डिंग और स्कूल बिल्डिंग में आदमी और टीचर होते थे, वो कभी किसी के घर नहीं जाते थे, वहीं पढ़ाते थे। बच्चे पढ़ने के लिए जाते थे, वो एक ही एज के जाते थे, एक जैसी उम्र के हर क्लास में। But my mother says a teacher has to be adjusted to fit and mind of each boy and girl it teaches and that each kid has to be taught differently. लेकिन मेरी माँ तो ये बताती है कि टीचर को एडजस्ट करना पड़ता है। एडजस्ट मीन्स उसमें कुछ जो है ना, आ, स्पीड के टाइप होते हैं, उसको एडजस्ट करना पड़ता है कि आपने इस स्पीड से टी-, बच्चे को पढ़ाना है, इस स्पीड से बच्चे का होमवर्क चेक करना है, एडजस्ट करना पड़ता है। लेकिन कहता है टीचर को तो ऐसा कौन सा बटन होता होगा आदमी को तो। Just the same they didn't do that way then. If you don't like it, you don't have to read the book. I did not say I did not like it. तो टॉमी मार्जी को कहता है, मार्जी अगर तू पसंद नहीं करती है तो ये किताब मुझे दे दे, तेरे किताब काम की नहीं है, तुझे नहीं पढ़ना। I didn't say I didn't like it. तो वो कहती है कि मैंने ये तो नहीं कहा मुझे पसंद नहीं है। She wanted to read about those funny schools. वो इन फनी स्कूल्स के बारे में कुछ और भी ज़्यादा पढ़ना चाहती थी। They were not even half finished when Margie's mother called. अब इन्होंने आधी किताब भी नहीं पढ़ी थी तभी उनकी माँ की आवाज़ आती है, मार्जी स्कूल, अरे चलो मार्जी स्कूल में चलो। Margie looked up, not yet मम्मा, माँ अभी नहीं, स्कूल में नहीं जाऊंगी। क्यों? Because she was excited to read the book, क्योंकि वो उस किताब को पढ़ने में ज़्यादा उसे एक्साइटमेंट हो रखी थी कि मैं वो किताब पढ़ूंगी। Now said Mrs Jones, Mrs Jones ने कहा नहीं अभी चलो। Who is Mrs Jones dear children? Yes, Mrs Jones is the name of the mother of Margie. And it is probably time for Tommy too. और उसने कहा टॉमी आपका भी टाइम हो चुका है। Margie said to Tommy can I read the book some more with you after school. उसने कहा कि क्या स्कूल के बाद में मैं ये किताब पढ़ सकती हूँ? Maybe he said nonchalantly. Nonchalantly means ज़्यादा इच्छा या जोश ना दिखाते हुए, यानी एक प्रकार से आप कह सकते हैं केयरलेसली, यानी असावधानी पूर्वक उसने कहा ठीक है ले लेना। He walked away whistling, सीटी बजाते हुए चला गया। The dusty old book tucked beneath his arm, वो पुरानी सी किताब, धूल भरी हुई किताब उसकी बाजुओं में थी, नीचे डाल रखी थी उसने, और इस प्रकार से वो चला जाता है। Margie went into the school room, school room में चली गई। अब देखिए स्कूल रूम कहाँ था मार्जी का? It was right next to her bedroom, वो बेडरूम से बिल्कुल अगला ही कमरा था। And the mechanical teacher was on and waiting for her, और वो टीचर पहले से ही ऑन था। ऑन होने, देखिए ऑन और ऑफ, टीचर क्या ऑन ऑफ हो सकता है क्योंकि वो आदमी होता है, लेकिन नहीं, यहाँ पर ये जो टीचर है ये कंप्यूटर है, इसलिए ये ऑन ही रहता था और ये सेम टाइम पे ही ऑन रहता था, बस सिर्फ छोड़ करके किसको, संडे एंड सैटरडे को। Because her mother said these little girls learn better if they learn at regular hours, क्योंकि वो उसकी माँ कहती थी कि रेगुलर आवर्स में अगर पढ़ें तो बच्चे अच्छे से पढ़ सकते हैं। The screen was lit up, screen जग गई। एंड it said, और उसने कहा Tommy's sorry today's arithmetic lesson is on the addition of proper fraction, कि आज जो लेसन है वो अरिथमेटिक का है। अरिथमेटिक मीन्स जो गणित होता है, और उसमें भी जो आज का चैप्टर होगा वो प्रॉपर फ्रैक्शंस का होगा, यानी कि भिन्न और अंश के बारे में होगा। Please insert yesterday's homework in the proper slot. अब उसने कहा कि अपना कल का होमवर्क डाल दो। Margie did so with a sigh, Margie ने बड़ी आह भर करके ये काम किया। She was thinking about the old schools they had when her grandfather's grandfather was a little child. वो याद करती है अब स्कूल के बारे में कि जो उसके दादाजी के दादाजी ने बताई थी उसको कभी बात, कि जो दादाजी और उसके दादाजी जब एक बच्चे थे छोटे, तब उनके पास जो स्कूल होता था उसके बारे में सोचने लगी। All the kids from the whole neighbourhood came, कि सारे के सारे छोटे बच्चे वहाँ पड़ोसी इकट्ठे होकर के आते थे। कैसे आते थे? लॉफिंग, लॉफिंग हंसते हुए, एंड शाउटिंग चिल्लाते हुए, in the school yard school के आंगन में, sitting together in the school room इकट्ठे बैठते हैं स्कूल के अंदर, going home together at the end of the day और इकट्ठे ही घर फिर जाते हैं। याद आ रही है ना आपको भी स्कूल की इसी प्रकार से आप भी मौज मस्ती करते हुए घर से इकट्ठे होकर के आते थे स्कूल में, और स्कूल से फिर वापस हंसते खेलते कूदते चिल्लाते हुए घर जा रहे थे। तो इसी प्रकार से उसको भी याद आता है कि ऐसे भी कभी स्कूल हुआ करते थे। They learned the same things, वो सारे एक ही जैसी चीज़ याद, याद करते थे, पढ़ते थे। So they could help one another with the homework and talk about it. सबसे बड़ी बात ये थी कि वो उसी सामान के बारे में डिस्कस कर सकते थे, उसी लेसन्स के बारे में डिस्कस कर सकते थे, एक दूसरे की मदद कर सकते थे। एंड द टीचर्स वर पीपल, और उनके टीचर्स भी क्या होते थे, पीपल होते थे। यहाँ पर इतनी हैरानी की बात ये है, वो ये कहना चाहते हैं कि वो क्या थे, मैन थे, इसलिए उनको क्या कर सकते थे, वो क्वेश्चनिंग डायरेक्ट कर सकते थे कि सर ये क्या है, सर ऐसा क्या है, सर उसके साथ क्या है, ऐसा क्या है। The mechanical teacher was flashing on the screen. तभी टीचर जो उनका मैकेनिकल था, उनकी जो लाइट जग रही थी स्क्रीन की, और उस पर लिखा था when we add fractions one by two and one by four, जब हम इन फ्रैक्शन को जोड़ेंगे तो Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days, कि किस प्रकार से इतने पुराने दिनों में प्यार करते थे वो अपने स्कूल को। She was thinking about The Fun They Had, और इस ही मस्ती को वो याद करते होंगे। इसीलिए the title of the lesson has been given as The Fun They Had. और वो फन कौन सा था? Going school together, coming from school together, shouting, enjoying, laughing, talking, discussing about their study. यही उनका वो मजाक था। Isaac Asimov ने ये लेसन लिखा है। डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग्स देख लेते हैं dear children. What is crinkly? Crinkly means many folds और लाइंस, यानी जिसमें जो है वो मुड़ जाते हैं page. Attic, space just below the roof. Scornful, contemptuous, showing you think something is worthless. थोड़ा सा ये दिखाते हुए कि किस प्रकार से आप ये मानते हैं कि ये चीज़ बेकार है। स्लॉट, गिवन स्पेस, टाइम और position. Geared to, adjusted to a particular standard or level. Loftily, in a superior way.
रेगुलर या नॉर्मल और यूजुअल काइंड ऑफ। बेचा, आई बैट यानी मैं शर्त लगाता हूँ। डिस्प्यूट, डिसअग्री विद, किसी से असहमत होना। नॉन कैलेंटली यानी केयरलेसली। सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखिए dear children. First question is how old are Margie and Tommy? Margie और टॉमी कितनी उम्र के हैं? What did Margie write in her diary? Diary में मार्गी ने क्या लिखा? What things about the book did Margie find strange? Margie को बुक के बारे में क्या अजीब चीज़ हासिल हुई? क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, where was Margie's school? Margie का स्कूल कहाँ था? Did she have any classmate? क्या उसका कोई क्लासमेट भी था? Question number five, why did Margie's mother send for the county inspector? County inspector को क्यों बुलाया था मार्जी की मदर ने? Why was Margie doing badly in geography? Geography में वो इतना बुरा क्यों कर रही थी? What did the county inspector do to help her? County inspector ने क्या किया था? How does Tommy describe the old kind of schools? Old schools जो थे उनको वो कैसे डिस्क्राइब करता है टॉमी? ये सारे के सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस ऑलरेडी लेसन में कर चुके हैं। You will have to write and learn all these questions. तो उम्मीद करता हूँ डियर चिल्ड्रन कि ये लेसन आपको बहुत अच्छे तरीके से आ गया होगा, आपने इंजॉय किया होगा एक इमेजिनेशन का, एक कल्पना का कि किस प्रकार से भविष्य में साइंस इतनी तरक्की कर जाएगी, इतनी प्रोग्रेस कर जाएगी कि जो स्कूल हैं वो बंद हो जाएंगे और बच्चे अपने घर कंप्यूटर स्क्रीन से ही पढ़ेंगे। और शायद कहीं ना कहीं ये संकेत आज के दिन कोरोना पेंडेमिक के कारण लग रहे हैं। आप घर ऑनलाइन पढ़ाई का आनंद ले रहे हैं। आप इसी प्रकार से मस्ती के साथ पढ़ते रहिए, एंजॉय करिए लेसन्स का हमारे यूट्यूब चैनल पे। I thank you all for watching and listening this video so carefully. Once again, thank you.